हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में crispy corn salt and pepper कैसे बनाया जाता है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है, ईजिली आप इसको घर पे बना सकते हैं और इसको बनाने के लिए ज़्यादा ingredients की जरूरत भी नहीं होती है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने 300 ग्राम frozen corn लिए है। आजकल मार्केट में ईजिली मिल जाते हैं। सबसे पहले आपने इनमें पानी ऐड करना है क्योंकि इनको आइस लगी होती है, तो पानी ऐड करेंगे इनकी जो बर्फ़ है वो मेल्ट हो जाती है। ये देखिए इनमें मैंने पानी ऐड कर दिया है और अच्छी तरह से पानी के साथ इनको मिक्स कर लीजिए। दो मिनट तक आपने इनको पानी में छोड़ना है और इसके बाद इनका जो पानी है उसको निकाल देना है। इसके बाद आपने एक बर्तन में पानी बॉईल कर लेना है। थोड़ा सा आप इसमें नमक ऐड कीजिए। कॉर्न को आपने ना हल्का सा बॉईल करना है। दो से तीन मिनट तक इनको बॉईल कीजिए। इससे क्या होगा, कॉर्न अच्छी तरह से फूल जाते हैं और जब आप इनको फ्राई करते हैं और अच्छे क्रिस्पी बनते हैं। तो ये देखिए पानी में मैंने कॉर्न डाल दिए हैं। हल्का सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, इससे ना इनमें अच्छा एक कलर आ जाता है। गैस की फ्लेम आपने हाई करनी है। सिर्फ दो से तीन मिनट तक इनको बॉयल कीजिए। दो से तीन मिनट में कॉर्न जो है पानी के ऊपर घूमना शुरू हो जाते हैं। देखिए कॉर्न अच्छी तरह से बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। इसके बाद आपने इनको पानी से निकाल देना है। इनको ठंडा कर लीजिए, ठंडे पानी से इनको धो देना है, ठीक है। अब ये कोई ज़्यादा लंबा प्रोसेस नहीं है, मैं आपको पूरा डिटेल में बना रहा हूँ तो आपको शायद लगेगा कि बहुत ही लंबा प्रोसेस है। देखिए कॉर्न मैंने यहाँ पे बॉल में डाल दिए हैं और जब ये बिल्कुल ठंडे हो जाएंगे इसके बाद आपने इसमें हल्का सा नमक ऐड करना है। ये देखिए थोड़ा सा नमक डाल दिया है। थोड़ा सा आपने इसमें aromate powder ऐड करना है। aromate powder नहीं है, आप इसको स्किप कर सकते हैं। आधा चम्मच आपने इसमें कूटी हुई काली मिर्च ऐड करनी है। थोड़ा सा आप इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कीजिए और इन सबको आपने अच्छी तरह से ना मिक्स कर लेना है। नमक आपका बराबर होना चाहिए क्योंकि जब हम कॉर्न को फ्राई करते हैं उनमें नमक बराबर रहेगा तो खाने में अच्छा टेस्ट आएगा। फिर आपने कॉर्न के ऊपर एक छोटा चम्मच मैदा स्प्रिंकल करना है और मैदे को अच्छी तरह से आपने मिक्स कर लेना है। मैदे से क्या होता है, एक तो अच्छा क्रंच आता है, दूसरा मैदा जो है ना इनके मॉइस्चर को सोक कर लेता है। ये देखिए मैदे को अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया है। अब अच्छा क्रंच लाने के लिए आपने इसमें कॉर्नफ्लावर डालना है या फिर Corn starch डाल सकते हैं। तो कम से कम तीन से चार छोटे चम्मच आपने इसके ऊपर ना कॉर्नफ्लावर ऐड करना है। देखिए इस तरह से स्प्रिंकल करके डालिए कॉर्नफ्लावर को। और यहाँ पे हम थोड़ी सी गलती कर जाते हैं, हमारे जो कॉर्न है अच्छे क्रिस्पी नहीं बनते हैं। जब आप कॉर्नफ्लावर डालेंगे, ये देखिए इस तरह से आपने इनको मिक्स करना है। जैसे पकौड़ों का मिक्सचर बनाते हैं वैसे आपने मिक्स नहीं करना है, बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से मिक्स कीजिए, तभी कॉर्न के ऊपर अच्छी कोटिंग आ पाती है। देख सकते हैं अच्छी कोटिंग आ चुकी है। हल्का सा पानी स्प्रिंकल कीजिए, बिल्कुल थोड़ा सा, और एक छोटा चम्मच आपने हाथ से ही इस तरह से कॉर्नफ्लावर डस्ट कर देना है ऊपर से, और इसको भी बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से मिक्स कर लीजिए। तो अगर आप भी कॉर्न में अच्छा क्रंच लाना चाहते हैं इसी तरह से आपने इनकी डस्टिंग करनी है और इसके बाद आपने दो मिनट तक कॉर्न को ना इसी तरह से छोड़ देना है। तब तक सब्जियों की कटिंग कर लेते हैं। जो हमने सब्जियाँ यूज़ करनी है, प्याज ली है, तीनों प्रकार की शिमला मिर्च का यूज़ करेंगे। अगर आपके पास तीनों प्रकार की शिमला मिर्च ना हो तो आप ग्रीन शिमला मिर्च ही डाल सकते हैं यहाँ पे।
प्याज में इस तरह से कट लगाने हैं, वन बाई टू कीजिए और इसके बाद आपने प्याज को इस तरह से बारीक काट लेना है। ज़्यादा फाइन चॉप नहीं करना है, थोड़ा सा मोटा मोटा ही कटिंग किया जाता है जब हम क्रिस्पी कॉर्न बनाते हैं। और जो शिमला मिर्च है, शिमला मिर्च को अच्छी तरह से धो लीजिए। इस तरह से आपने पहले शिमला मिर्च को लंबा लंबा काटना है और फिर आप शिमला मिर्च को इकट्ठा करके पकड़िए, इस तरह से बारीक काट लीजिए। तीनों प्रकार की शिमला मिर्च जो है आपने इसी तरह से काट लेनी है। तो यहाँ पे मैंने दो मिनट में देखिए सब्जियों की कटिंग भी कर ली है। अब इसके बाद दो मिनट के बाद आपने कॉर्न को फ्राई कर लेना है। देखिए कॉर्न के ऊपर अच्छी कोटिंग आ चुकी है ना। अब ऑयल का टेम्परेचर आपने यहाँ पे मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम में आप कॉर्न को फ्राई कर लीजिए। मेरा जो ऑयल है थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा ही गर्म है यहाँ पे, बट आपने इतने गर्म तेल में इनको फ्राई नहीं करना है, नहीं तो क्या क्या होता है ना, ऑयल कढ़ाई से बाहर आ जाता है। तो आपने मीडियम फ्लेम में इनको फ्राई करना है और इनको हिलाना नहीं है। कम से कम दो से तीन मिनट तक इनको ना इसी तरह से फ्राई होने दीजिए। अगर आपको लगता है कॉर्न आपस में चिपक चुके हैं तो आपने इनको छुड़ाना नहीं है, क्योंकि जब ये अच्छी तरह से फ्राई हो जाते हैं, अच्छा इनके बाहर से क्रंच आ जाता है तो अपने आप ही छूट जाते हैं। ये देखिए कम से कम मुझे कॉर्न को फ्राई करते हुए यहाँ पे चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और कॉर्न के बाहर से अच्छा क्रंच भी आ चुका है, इनका कलर भी चेंज हो चुका है। ये देखिए लास्ट में अच्छा क्रंच आ जाता है ना, कॉर्न अपने आप ही आपस में चिपके होते हैं, वो छूट जाते हैं। इसके बाद आप इनको निकाल लीजिए और फ्राई करने के बाद आपने इनको स्टोर नहीं करना है। साथ साथ में आप इनका मसाला बनाइए और साथ साथ में इनको गर्मा गर्म सर्व कर दीजिए। मसाला कैसे बनाना है, यहाँ मैंने स्टेनलेस स्टील की चाइनीज़ बोक ली है। एक बड़ा चम्मच उसमें बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड करेंगे। एक छोटा चम्मच आपने इसमें बारीक कटा हुआ अदरक ऐड करना है। थोड़ी सी तीखा करने के लिए हरी मिर्च का यूज़ करेंगे और गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है और अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को आपने मीडियम फ्लेम में पका लेना है। आप डालना चाहें एक छोटा चम्मच इसमें ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। हम यहाँ पे तड़के में ऑयल का यूज़ बिल्कुल नहीं करते हैं। इनको मॉइस्चर जो होता है ना उसको ख़त्म करना होता है अपने सब्जियों के मॉइस्चर को। फिर आपने इसमें तीनों प्रकार की शिमला मिर्च और बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देना है। अब आपने गैस की फ्लेम ना हाई रखनी है। कम से कम एक मिनट तक आपने सब्जियों को हाई फ्लेम में यहाँ पे पका लेना है ताकि सब्जियों के अंदर जो मॉइस्चर है वो थोड़ा सा कम हो जाए। देखिए सब्जियों को पका लिया हाई फ्लेम में। फिर आपने इसमें फ्राई किए हुए कॉर्न ऐड कर देना है। कॉर्न को ना हल्का सा मिक्स कीजिए, ठीक है। यहाँ पे ज़्यादा टॉस नहीं करना है, हल्का सा जैसे आप इनको मिक्स कर देंगे। फिर आपने इसमें सीजनिंग ऐड करनी है, थोड़ा सा ऊपर से नमक स्प्रिंकल कीजिए। एक छोटा चम्मच आपने कूटी हुई काली मिर्च ऐड करनी है और एक छोटा चम्मच आपने ऊपर से ना aromate powder डाल देना है। इसके साथ में एक छोटा चम्मच आप विनेगर ऐड कर दीजिए। विनेगर नहीं है, नींबू का रस डाल सकते हैं। और अगर आपके पास हरा प्याज है थोड़ा सा हरा प्याज डाल दीजिए और तीन से चार बार आपने इनको टॉस करना है। गर्मा गर्म आप इनको सर्व कर दीजिए। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। Okay friends, thank you.